नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gurukul Steno Classes Jodhpur में। डिक्टेशन शुरू होगा पाँच सेकंड बाद। परिवर्तन प्रकृति का नियम है और सृष्टि की नवीनता के लिए यह बेहद ज़रूरी भी है। विराम। कुछ परिवर्तन शाश्वत होते हैं जिन पर चाहकर भी हमारा वश नहीं चल सकता, जैसे कि मौसम का बदलना, बारिश का होना न होना, सूरज का उगना और ढल जाना। तो कुछ परिवर्तन बेहद मानवीय किस्म के होते हैं जिन्हें मानव चाहकर बदल सकता है। विराम। यह उसके वश में होता है जिसमें उसके व्यक्तिगत स्वभाव से लेकर तमाम नवीन आविष्कार व भौतिक परिवर्तन शामिल है। विराम। यह मानवीय प्रवृत्ति है कि हम अपनी जिम्मेदारियाँ और कर्तव्यों से तो बचना चाहते हैं, परंतु अधिकार सुख का भरपूर लाभ उठाना चाहते हैं। विराम। हम अपनी उपलब्धियों का सेहरा तो खुद के सर बड़े गर्व से बांधते हैं, परंतु गलतियों का ठीकरा दूसरों पर ही फोड़ते हैं। विराम। वर्तमान की गलाकाट प्रतिस्पर्धा के दौर में इंसान दिन ब दिन स्वार्थी होता जा रहा है। विराम। हम यह तो चाहते हैं कि दूसरे लोग हमारे हिसाब से बदल जाएँ, परंतु हम खुद को नहीं बदलते। विराम। हम दूसरे से इज्जत, स्वागत और प्यार तथा वफादारी तो पूरी मात्रा में चाहते हैं, परंतु खुद को नहीं बदलते। विराम। हम दूसरे से इज्जत, स्वागत और प्यार की पूरी उम्मीद करते हैं, परंतु खुद को उनकी अपेक्षाओं पर कितना खरा साबित कर रहे हैं, इस बात का मूल्यांकन कभी नहीं करते हैं। विराम पैरा। भला जब तक हम दूसरों को इज्जत और प्यार नहीं देंगे, हम उनसे कैसे इसी की उम्मीद कर सकते हैं। विराम। हम मंचों पर बड़ी बड़ी बातें तो करते हैं, परंतु उन बातों को अपने दैनिक जीवन में अमल में नहीं लाते हैं। विराम। कई बार उपरोक्त पादरी की तरह हम भी बड़े बड़े सपने तो देखते हैं समाज को बदल डालने के, व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन के, परंतु खुद को ही उनके अनुरूप नहीं बदलते। विराम। हमें लगता है कि हम पूर्ण हैं और हमें किसी भी बदलाव की कोई ज़रूरत नहीं है और इसी भ्रम में हमारे द्वारा बदलाव के सभी सपने अधूरे रह जाते हैं। विराम। दरअसल बदलना खुद को होता है, पर हम सबसे पहले संसार को ही बदल डालना चाहते हैं। दूसरों से ढेर सारी उम्मीदें और अपेक्षाएँ पाल लेते हैं और जब हमारी ये उम्मीदें और अपेक्षाएँ पूरी नहीं होती है तो हम खुद की बजाय उन्हीं लोगों को कोसने लगते हैं। विराम पैरा। वास्तव में ये चेहरे की धूल हमारे अवगुण और द्वेष ही है जो खुद हमें ही दूर करना है। आईना बदलने से हमारे दोष दूर नहीं हो जाएँगे। विराम। हम देख रहे हैं कि वर्तमान में भ्रष्टाचार समाज में नारियों के खिलाफ होते अपराधों को लेकर तथा अन्य विभिन्न सामाजिक मुद्दों को लेकर हर दिन धरना प्रदर्शन और आंदोलनों की संख्या बढ़ती जा रही है। अन्ना के आंदोलन ने पूरे देश में भ्रष्टाचार के विरोध में एक लहर पैदा कर दी। विराम। गांधी जी द्वारा किया गया आमरण अनशन सत्याग्रह का अहिंसात्मक रूप आज भारत में ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व में लोकप्रिय हो रहा है। विराम। परंतु हम एक बात और जो देख रहे हैं वह यह कि इन आंदोलनों का स्वरूप बहुत ही प्रतिक्रियावादी और क्षणिक किस्म का होता जा रहा है और ये आंदोलन कुछ ही दिनों में और कई बार तो तुरंत परिणाम न मिलने पर खत्म होते जा रहे हैं। विराम। इन आंदोलनों का स्वरूप दीर्घकालिक नहीं। विराम। क्योंकि अब हम आंदोलनों के मूल में छिपी भावना और एक आंदोलनकारी के धैर्य और साहस तथा निस्वार्थी स्वरूप को भूलते जा रहे हैं। विराम। गांधी जी का सामाजिक जीवन उनके व्यक्तिगत जीवन की साधारणतः सच्चाई और त्याग से संचालित होता था। विराम। वे जो कहते थे उसे खुद भी करते थे, तभी उनमें नैतिकता का आत्मबल और ईमानदारी का साहस था और इसकी साक्षी उनके जीवन की तमाम घटनाएँ हैं, जहाँ वे अगर नियत समय से थोड़ा भी विलंबित हो जाते हैं तो अपराध बोध महसूस करते हैं, इसके लिए माफ़ी भी मांगते हैं। विराम। अगर गांधी ईमानदारी और सच के लिए जनता को प्रेरित करते हैं, अहिंसा के सिद्धांत को अपनाने की बात करते हैं, तो स्वयं भी इसे व्यवहार में लाते हैं। एक बच्चा उसकी माँ गांधी जी के पास एक शिकायत लेकर आई थी, उसे मना नहीं करते हैं। विराम। उसे उन्होंने उस दिन मना किया जब वे स्वयं भी अपनी मिठाई खाने की आदत से मुक्त हो गए। विराम। वर्तमान में आंदोलनों के बेहद परिणामवादी और कई बार व्यक्तिगत स्वार्थी के आड़े आ जाने के कारण उनके स्वरूप और गुणवत्ता पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। विराम। हम यह तो चाहते हैं कि व्यवस्था से भ्रष्टाचार की श्रेणी में ही आते हैं। विराम। पर हम यह कहकर बड़ी आसानी से निकल जाते हैं कि एक व्यक्ति के ऐसा करने से क्या फ़र्क पड़ जाएगा या कि भला हम अमुक चीज़ को कैसे बदल सकते हैं। विराम। बल्कि हमें यह समझना होगा कि जिस तरह से बूंद बूंद से घड़ा भरता है, उसी तरह हर एक व्यक्ति को अपने अंदर बदलाव लाने से ही व्यवस्था को बदला जा सकता है, क्योंकि व्यवस्था कभी भी व्यक्तियों से अलग नहीं होती। विराम। अगर हर व्यक्ति भ्रष्टाचार का विरोध और ईमानदारी की भावना को अपनी आदत के रूप में ढाल ले तो निश्चित रूप से समाज भ्रष्टाचार मुक्त हो जाएगा। विराम। हमें मैं क्या और मेरा क्या की भावना से उबरना होगा, तभी हम गांधी जी के राम राज की अवधारणा के करीब पहुँच पाएँगे। विराम। हमें विश्व कल्याण और विश्व बंधुत्व की भावना को मजबूत करना होगा, जहाँ त्याग हमारी संस्कृति का एक अभिन्न अंग है। विराम पैरा। हमें गरीबों के कल्याण, अन्याय मिटाने और हिंसा को खत्म करने में अपनी तरफ से जो भी और जितना भी योगदान हो कर सकते हैं। विराम। पर्यावरण प्रदूषण फैलाने के लिए उद्योगपतियों को कोसने की बजाय खुद से भी यह संकल्प लें कि हम पर्यावरण मैत्री जीवन शैली अपनाएं, क्योंकि प्रदूषण कल कारखानों के साथ ही हमारे द्वारा प्लास्टिक की थैलियों को इधर उधर फेंक देने तथा बहती नदियों में कूड़ा कचरा मल फेंकने और गाड़ियों के धुएँ को फैलाने जैसी तमाम चीज़ों से भी होता है। विराम।
उस आस्था का कोई मूल्य नहीं जिसे आचरण में न लाया जा सके विराम। अगर आप न्याय के लिए लड़ रहे हैं तो ईश्वर सदैव आपके साथ है विराम। वर्तमान में नारी के अधिकारों के लिए लड़ने वाले खुद उनके शोषण में तल्लीन पाए जाते हैं विराम। सिर्फ नारी के समर्थन में आंदोलन कर देने से स्थिति नहीं बदलेगी, उसके लिए हमें अपनी मानसिकता को बदलना होगा जो कि कई बार प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीकों से दिखाई पड़ जाती है। पूर्ण विराम।